आइस आनायलक एक बॉम नहीं है वेसे तो ये एक बॉम है पर बॉम हमेशा सब कुछ डेस्ट्रोई कर देते हैं पर आनायलक डेस्ट्रोई करता है और क्रियेट भी करता है हमारी इस दुनिया के जिसी भी कोने में टाइम एक्जिस्ट नहीं करता है वहाँ अनायलग एक न्यू इनिवर्स क्रियेट करता है पर जिस जगा टाइम एक्जिस्ट करता है वहाँ ये सब कुछ मिटा देता है पर क्या बिंटेन के किसी भी एलियन के पास अनायलोग को फटने से रोकने का पावर है अगर है तो वो कौन से ऐसे एलियन से जो ये कम कर सकते है आज हम बिंटेन के टॉप पाइप ऐसे एलियन को रिबिल करेंगे जो कि अनायलोग को फटने से रोकने में कापबल है तो गाइस हमारी लिस्ट के नमबर फाइप पर है एलियन एक्स दोस्तो हमें यह पता है कि बेनने यूनिवर्स को बचाने में बहुत डेर कर दिया था इसलिए एलियन एक्स ने पूरे यूनिवर्स को रिक्रेट किया था अगर बिन आनायलोग आक्टिफ होते टाइमी एलियन एक्स में टास्फम हो जाता तो वो आपने सरीना और बिलिकोस को बम को डिफूज करने के लिए मना सकता था अगर बोदोनों राजी हो जाते तो एलेनेक्स अनायलक को डिफ्यूज कर सकता था पर जो के थोड़ा मुस्किल है क्योंकि सारेनार विलिक उसको मोनाना विल्कुल आसान नहीं है इसलिए एलेनेक्स अमारे लिस्ट के नमबर 5 पोजिशन पर है और गाइस नमबर 4 पे ही इजक्ट करेगा क्योंकि तब उसने माल्ट्रेट पर उस पावर को इजक्ट किया था नमबर 3 अप्चक गैस अगर अप्चक अनायलक को निगल जाता है तो अनायलक डिफ्यूज हो सकता है क्योंकि अप्चक जो भी चीज खाता है वो एक दूसरे डाइमेंशन में जमा होता इस तरह बो अनायलक को एक दूसरे डाइमेंशन में भेज सकता है नमबर 2 पे है क्लॉक वाक इसके वारे में तो कुछ ज्यादा कहने के जरूत नहीं है आप सब लोगों को पता ही कि यह एले ने अपने टाइम रिलेस की मदर से अनायलक के फटने को रिबर्स कर सकता है और इसी तरह बो अनायलक को डिफ्यूज कर सकता है तो वहाँ एक निया इनिवर्स करेट हो सकता है तो गाइस आज के हमारे टॉप आप लिस्त तो यही तक था पर आप हमारे दूसरे टॉप काटिगरी के वीडियोस को जरू देख सकते हो ड़ ऑपने को 10 अब गिः सकता है तो एक कि चल आपनें तो हमारे टिड देख सकता है ओनाया थांप लिएी तो ऋहीं औरी कर सकता है ज हipping को आप आख सकता है और कर दो हमारे रगने है यह तो हमारे चुछने को बाको ऐसे बादальная का मैंक Drag